नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे होम्योपैथी की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन जिसका प्रयोग एक तरह से इमरजेंसी के रूप में किया जाता है। आपके घर में बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, इवन यंग्स भी हैं, और जिनको अगर कोई परेशानी एकदम से हो जाती है तो ये मेडिसिन उस पर एक मिरेकल जैसे काम करती है। इसको आप सभी लोग अपने घर में एज ए प्रिवेंटिव रखें कि कभी अचानक से कोई परेशानी आ रही है तो आप इसका प्रयोग कर सकें। दोस्तों आज हम बात करेंगे aconite napellus के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है और इसका स्फेयर ऑफ एक्शन भी दोस्तों बहुत ज़्यादा है, डिफरेंट डिफरेंट एरियाज पे हमारे शरीर के काम करती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि एकोनाइट का प्रयोग हम अपने शरीर के किन किन परेशानियों में कर सकते हैं। ना सिर्फ एक्यूट कंडीशन में, ये आपके क्रॉनिक कंडीशन में भी बहुत ही अच्छी काम करती है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अब आप सभी मेरे वेबसाइट Dr. Pranjali डॉट कॉम पे भी जुड़ सकते हैं, जहां आपको मेरे अपॉइंटमेंट एवं मेडिसिन संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। मेरे आगे जितने व्लॉग्स आएंगे उनके नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहेंगी। और अगर आप सभी मेरे साथ मेरे SOCIAL MEDIA प्लेटफॉर्म्स पे जुड़ना चाहते हैं, जैसे कि Facebook-, Instagram-, Twitter, इन सब की डिटेल लिंक्स भी आपको वहाँ पे मिलेंगी। तो आप सभी एक बार मेरे साइट को विजिट ज़रूर करें। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों एकोनाइट के बारे में। दोस्तों ये एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है, यानी कि पौधे से बनने वाली मेडिसिन है जिसके मॉन्क्स हुड बोलते हैं। दोस्तों इसका स्फेयर ऑफ एक्शन बहुत ही अच्छा है, मतलब ये आपके शरीर के बहुत सारे अंगों पे बहुत अच्छा काम करती है। एक चीज़ जो आपको ध्यान में रखना है और आप आंख मूंद के शरीर की हर परेशानी में इसका प्रयोग कर सकते हैं, वो है सडन एंड वॉलेंट कंडीशन। मतलब आपको अचानक से बिल्कुल कोई भी परेशानी आए और वो बहुत तीव्र कंडीशन में आए, ऐसी आए कि आपसे बिल्कुल सहन नहीं की जा रही हो, सबसे पहले होम्योपैथी में एकोनाइट का प्रयोग किया जाता है। हर एक्यूट परिस्थिति में जब वो बहुत एग्रेशन के साथ आ रही हो तो उसे में एकोनाइट को हम प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो पैटर्न है हम उसको फॉलो करते हुए बात करते हैं। सबसे पहले माइंड के सिम्टम की, कि मानसिक स्थिति कैसी होती है उन पेशेंट में और किन पेशेंट में इसका प्रयोग किया जा सकता है। दोस्तों एनजाइटी या आप समझ ले, जो मैंने इवन कई वीडियोस भी बनाए हैं घबराहट, बेचैनी, एनजाइटी के ऊपर, ये एक ट्रायोज है, मतलब तीन टॉप रेमेडीज़ में आती है होम्योपैथी की ये एकोनाइट मेडिसिन। स्पेशली जिसमें जो तीन मेडिसिन हैं, एक है एकोनाइट, एक है आर्सेनिक और है रेस्ट्रॉक्स। तो जब हमारे शरीर में मानसिक और शारीरिक दोनों तरफ से एक एनजाइटी, एक रेस्टलेसनेस हो, आपके अंदर बहुत ज़्यादा परेशान से महसूस कर रहे हो, शारीरिक और मानसिक दोनों तरफ से, जबकि आप अंदर से हेल्दी हैं लेकिन आपके अंदर ऐसे सिम्टम्स अचानक से बिल्कुल डेवलप हो रहे हैं, तो आप एकोनाइट का प्रयोग इमीडिएटली करें, आपको ये बहुत क्विक रिस्पॉन्ड करेगी। साथ ही एक अंदर जो भय होता है, भय इस पूरी बीमारी में घूमता रहता है। कोई भी परेशानी हुई पेशेंट को, चाहे ज़ुकाम से लेकर सर दर्द हो, फीवर हो, उसमें इसको पेशेंट को ऐसा लगने लगता है कहीं मैं मर ना जाऊं, या मुझे मुझे तो अब ऐसी कोई घातक बीमारी हो गई है कि मैं अब बचूंगा नहीं, मैं अब अगले एक हफ्ते के अंदर मैं मर जाऊंगा। तो ये एक फियर पेशेंट में डेवलप रहता हो, आपके घर के किसी भी पर, पर्सन को, चाहे वो बच्चे से लेके बुजुर्ग हो, अगर इस तरह के लक्षण दे रहा है, बहुत ज़्यादा फियर वाले सिम्टम्स डेवलप कर रहा है, तो आप उनको ये मेडिसिन ज़रूर प्रिस्क्राइब करें और ये बहुत ही अच्छे एक्शन देती है। फियर के साथ दोस्तों आपके अंदर बहुत ज़्यादा लो कॉन्फिडेंस लगे, आपको आपका ऐसा लगे कि आपकी जो बीमारी है बहुत ज़्यादा गंभीर हो चुकी है और आप ठीक नहीं होंगे, चाहे वो सिंपल सा वायरल ही क्यों ना हुआ हो, आपको हाई ग्रेड फीवर आया, आपको लगा कि अरे मुझे बहुत कुछ बड़ी बीमारी हो गई, मैं मर सकता हूँ, तो ऐसी ही कंडीशन में आप एकोनाइट का प्रयोग ज़रूर करें और ये बहुत अच्छी काम करती है। ये फिजिकल और मेंटल दोनों रेस्टलेसनेस में दोस्तों बहुत अच्छी काम करती है कि आप जैसे बहुत सारे लोग होते हैं सिर्फ मानसिक रूप से परेशान होते हैं लेकिन फिजिकली वो चीज़ें उनमें नहीं दिखती। इसमें क्या होता है, उस उस कंडीशन में जब मानसिक परिस्थिति में आ रहा हो तो उसमें एकोनाइट बहुत, सॉरी आर्सेनिक बहुत अच्छी काम करती है। लेकिन जब शारीरिक और मानसिक दोनों तरह से आप परेशान महसूस करें उस समय एकोनाइट लें। और जब सिर्फ शारीरिक रूप से आप परेशान हो, आपके हाथ पैरों में बहुत दर्द, अनईजीनेस और शारीरिक रूप से आप ज़्यादा परेशान हो, उस पर तीसरी बहुत अच्छी काम करती है दोस्तों, वो है रेस्ट्रॉक्स। तो ये तीन ट्रायोज मानी जाती हैं हमारी होम्योपैथी की रेस्टलेसनेस के लिए। जब बीमार होगा पेशेंट, उसको बहुत ज़्यादा प्यास लगेगी, बेचैनी से रहेगा, इधर उधर घूमेगा, लगेगा अब तो बचूंगा नहीं, तो आप एकोनाइट दे सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इसके हेडेक के सिम्टम पे। दोस्तों हेडेक भी इसको जैसे मैंने बताया बहुत सडन और वॉलेंट वाली कंडीशन में आता है, बहुत तीव्र सर में दर्द उठेगा और उसको ऐसा थोड़ा सा जैसे अगर कोई ठंडी जगह पे निकल गया, शुष्क जो ठंडी हवा होती है, जैसे ठंडियों के मौसम में अगर वो ठंडी जगह पर कहीं निकला, अचानक से उसको सर में दर्द होने लग गया, बिल्कुल बेचैनी सी होने लग जाए, सर में इतना तेज दर्द हो कि बिल्कुल उसको असहनीय पीड़ा हो रही हो, उस कंडीशन में भी आप एकोनाइट का प्रयोग करें और ये बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों आइज़ के लिए भी। आइज़ में भी अगर आपको अचानक से आप जैसे ठंडी हवा में निकल गए, आपकी आंखों में बिल्कुल रेडनेस आ गई, स्वेलिंग सी लग रही है, लाइट से आपको परेशानी हो रही है और एक चुभन जैसी अगर आंखों में आपको लग रही है और रेडनेस के साथ आंखों से पानी आ रहा है, उस परिस्थिति में भी आप एकोनाइट का प्रयोग कर सकते हैं। मतलब मैंने आपको बताया कि ऑलमोस्ट सारी ही जो बीमारियाँ हों अगर उसमें एकोनाइट आपको देनी है। अगर वो कंडीशन एकदम से बन रही है तो आप बेशक प्रयोग करें। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों नॉस्ट्रल यानी कि नाक की। नाक में दोस्तों छींक आना, नाक से ड्राई, बार बार नाक की जो नॉस्ट्रल है उसके ड्राई हो जाना, नाक से फिर पानी आना, और सुबह में अगर आप अगर जैसे नाक तेज़ी से ब्लो कर रहे हैं तो उससे ब्लड का भी निकल आना भी एकोनाइट को बहुत अच्छी मेडिसिन इंडिकेट करता है। आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जब भी अगर आप ठंडी हवा में निकल के जा रहे हैं, आपको तुरंत छींकें आने लग जा रही हैं, नाक से पानी निकल रहा है, अंदर नाक में आपको इचिंग सी लगती है, बहुत बार नॉस्ट्रल ये जो रूट ऑफ नोज है उसमें पेशेंट्स को पेन भी फील होता है, इन केसेस में भी आप एकोनाइट का प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों हमारे जो गैस्ट्रिक ट्रैक्ट है उसकी, जैसे कि स्टमक और एब्डोमेन एरिया की। दोस्तों स्टमक में भी अगर आपका बार बार इंडाइजेशन की स्थिति रहती है, आपको वॉमिटिंग सेंसेशन लगता है, वॉमिटिंग भी जब अगर आपको होती है तो बहुत बिलियस वॉमिटिंग होती है, बिलियस मतलब बहुत पित्त पित्त सा निकलता है, और फिर साथ में ही एक एनजाइटी भी साथ में चल रही हो, एक फियर वाली सिचुएशन अगर आपके साथ चल रही हो कि आपको अंदर से कुछ खाया जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि मुझे कुछ हो रहा है, मैं ठीक नहीं हो पाऊँगा, तो उस केस में भी आप इसके साथ साथ आ, एक, इस कंडीशन में आप एकोनाइट ले सकते हैं। अगर आपको पेट में एक भारीपन लगता है, गैस बनती है, खट्टी डकार आ रही है, बदहजमी सी लग रही है, और वॉमिटिंग के साथ आपको कभी-कभी बहुत एक्सर्शन के साथ अगर आपने वॉमिटिंग की तो थोड़ा सा ब्लड भी दिख सके, दिख जाता हो, वो ऐसी कोई घबराने वाली चीज़ नहीं। कभी बहुत हम लाइक प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग जब करते हैं तो अंदर से जो हमारी ट्रैक है वो थोड़ा छिल जाता है, उसकी वजह से थोड़ा ब्लड आ जाता है। ब्लड अगर ब्राइट रेड कलर का है तो मतलब वो छिल के आ रहा है। अगर आपको बहुत गाढ़ा थक्केदार अगर ब्लड दिख रहा है तो वो थोड़ा सा परेशानी वाला होता है, वो जमा हुआ ब्लड होता है, उसके लिए हमें फिर फर्दर टेस्ट करने चाहिए। दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे हम उसके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की। रेस्पिरेटरी जो चेस्ट का पार्ट होता है, ये ड्राई कॉफ में, ड्राई हैकिंग कॉफ में बहुत अच्छी काम करती। सूखी खांसी, उसके साथ ऐसे एकदम घर घर वाली जैसे हॉर्सनेस ऑफ वॉइस बोलते हैं, एकदम हार्श आवाज़ हो जा रही हो, सांस लेने में आपको दिक्कत हो रही है, आपका जो अंदर ये गला है इसमें लैरिंग्स है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो गया हो, जब भी आप खांस रहे हो आपको बिल्कुल सांस नहीं आ रही हो, इतनी बुरी तरह से खांसी आ रही हो। बच्चों में भी जब भी वो खांसते हो तो खांसने के बाद एकदम डीप ब्रीथ करने की कोशिश करें, उनको सांस नहीं आ रही हो, इवन इन आपको सांस भरने और छोड़ने में भी दिक्कत लग रही हो, आपको एक लेफ्ट साइड में जो आपका बायां तरफ है उसमें एक हल्का सा एक पेन, एक पिंचिंग पेन बना रह रहा हो, इस केस में भी आप एकोनाइट प्रयोग करें, बहुत ही अच्छी लाभप्रद है दोस्तों। और आपको किसी भी चीज़ से लाइक आप साथ में एक फियर सा डेवलप हो रहा है, घबराहट लग रही है कि कुछ ऐसी परिस्थिति ना डेवलप हो जाए कि आपको कुछ हो जाए, इन सारी केसेस में दोस्तों जो एकोनाइट है वो बहुत ही अच्छी काम करती है और इसका प्रयोग आप बेसिकली कर सकते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके फीवर के केस में बहुत अच्छी काम करती है। दोस्तों जैसे आप अचानक थोड़ी देर के लिए बाहर निकले, ठंड थी बहुत, बहुत ठंड से आप एक्सपोज होकर अंदर आए, आपको अचानक से बुखार चढ़ने लगा, हाथ पैरों में दर्द, एकदम टूट रहा है बदन और आपको बहुत तेज़ी से बुखार चढ़ना शुरू हो रहा है और आपको ठंड बहुत तेज़ लग रही, ठंड लग रही है, साथ में आपका जो फेस है बिल्कुल एकदम बर्फ़ सा हो गया, इवन साथ में आपको स्वेटिंग भी देखने को मिल सकती है। जो स्वेट होगा वो भी एकदम ठंडे पसीना होगा, जैसे आप टच करेंगे तो बहुत चिल्ड सा पसीना आपको फील होगा। इसके साथ साथ जो आपको फीवर है, फीवर हाई ग्रेड का आ सकता है, हाथ पैर में बहुत दर्द, बहुत ज़्यादा बेचैनी के साथ हो और एकदम अचानक से शुरू हुआ हो, उस केस में आप एकोनाइट का प्रयोग करें और ये बहुत अच्छी काम करेगी। मोस्टली दोस्तों ये चीज़ ठंड अभी शुरू होने वाली है, इसमें देखने को मिलती है कि जब ठंड में अचानक से आप ठंडी हवा से निकल के आते हैं, बहुत सारे लोगों में ऐसा होता है कि उनको अचानक से तबीयत ख़राब होने लगती है, बुखार आने की सिचुएशन हो जाती है, उसमें आप एकोनाइट का प्रयोग करें दोस्तों, बहुत ही अच्छी काम करती है। हर एक्यूट कंडीशन में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ऑलरेडी इसमें मैंने बहुत सारे पॉइंट्स को कवर कर रही, लेकिन अभी भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन जो मेन जिसका इसका स्फेयर ऑफ एक्शन था वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। पूरी मेडिसिन बताने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है, लेकिन आप सभी एक मोटी मोटी बात समझ लें कि कभी किसी भी परेशानी में, शरीर की किसी भी परेशानी में अगर आपको अचानक से परेशानी शुरू हो रही है, बहुत तीव्र रह रही है, किसी भी जगह की हो, आप उसमें एकोनाइट का प्रयोग करें और ये बहुत ही अच्छा काम करती है। अब बात करते हैं इसकी कौन सी पोटेंसी आपको यूज़ करनी है। दोस्तों 30 पोटेंसी का शुरू में ही आप प्रयोग करें। अगर आपकी जो परेशानी है एकदम वॉलेंट शुरू हुई है, आप इसका मेडिसिन को ती, तीस नंबर की पोटेंसी को दो बूंद हर दस मिनट पे लेना शुरू करें। लगभग जब तक आपकी परेशानी थोड़ी सी रिकवर नहीं हो जाए, कम मुझे लगता है पाँच से छः रिपीटेशन के बाद आप खुद थोड़े से रिलैक्स फील करने लगेंगे। तो दस दस मिनट के गैप के बाद आप इसकी फाइव टू सिक्स dosages ले लें। जैसे कंडीशन बेटर हो जाती है आप इसकी डोज को दिन में तीन बार कर दें। जैसे जिस दिन आपको लग रहा है कि आपको परेशानी बढ़ी, दस दस मिनट के गैप पे आपने चार पाँच डोज ले ली, बेटर हुआ, फिर आप उसी दिन से ही इसको दिन में दो बार करें। नेक्स्ट डे से आप सुबह दोपहर शाम लेना शुरू कर दें। ऐसे में आपकी जो एकदम इनिशियल कंडीशन की ही परेशानी थी वो उसको रोक ठीक करने में मदद कर देगा। आगे आप अगर एक्यूट कंडीशन में है तो आप पाँच दिन लेके दवा बंद कर दें, और अगर क्रॉनिक कंडीशन है, बहुत लंबे समय से है, तो कम से कम पंद्रह दिन से एक महीने अपनी दवा को खाएँ, और ताकि वो परेशानी को आपके ढंग से ख़त्म कर सके। बात करते हैं हायर पोटेंसीज की तरफ। अगर आपको मेंटल सिम्टम मैच कर रहा है और आपको ये पता है कि हर बार पेशेंट को इस तरह के लक्षण आते हैं, तो आप इसकी 200 पोटेंसी या 1 एम पोटेंसी का प्रयोग कर सकते हैं। 200 पोटेंसी दे रहे हैं तो दिन में सिर्फ एक बार सुबह में आपको दो बूंद डायरेक्टली ज़बान पे देनी है। 1 एम पोटेंसी ले रहे हैं, अगर आपको बहुत सारे सिम्टम मैच कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये एकोनाइट मेडिसिन आपके लिए बहुत परफेक्ट है, या फिर आप खुद से ले सकते हैं या फिर आप अपने नज़दीकी किसी होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह लेकर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये मही हफ्ते में सिर्फ एक बार ली जाती है, दो बूंद डायरेक्टली ज़बान के ऊपर और वन एम पोटेंसी का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों इस तरह से मेडिसिन के रिपीटिशन और यूज़ किए जाते हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.